DOW JONES में शुरुआती कमजोरी जरूर देखने को मिली, लेकिन उसके बाद वहां पर जो आंकड़े आ रहे थे, जो अर्निंग्स आ रही थी, उसके दम पर एक तेजी देखने को मिली। और NASDAQ में तो हम देख ही रहे हैं कि लगातार तीसरे दिन से वहां पर तेजी बनी हुई है और DOW JONES और S&P 500 में भी अच्छी मजबूती के साथ कल क्लोजिंग देखने को मिली। कल हुआ ये कि जब आ, आ, रिटेल के आंकड़े आए, काफी मजबूत रिटेल के आंकड़े थे, उसके बाद हमने शुरुआती गिरावट देखी, क्योंकि उसके बाद फिर ये डर आने लगा कि आ, आ, मजबूत इकोनॉमिक स्थिति में अब फेड ब्याज दरों में जो बढ़त का दौर है वो आगे जारी रखेगा, क्योंकि महंगाई के आंकड़े भी जो आए थे वो भी अनुमान से ज्यादा थे। तो इन तमाम आंकड़ों को देखते हुए अब फेड की तरफ से जो रेट हाइक का दौर है वो काफी लंबे समय तक चल सकता है, तो इसका कुछ असर, डर बाजार में देखने को मिला। इसकी वजह से हमने शुरुआती सेशंस में गिरावट भी देखी, लेकिन उसके बाद निचले स्तरों से बाजार संभलते हुए नजर आए। ये जो भी आंकड़े आए थे उसको मार्केट पूरी तरह से डाइजेस्ट कर चुका था, आ, लेकिन उसके बाद जिस तरीके के आंकड़े आने लगे, जो अर्निंग्स आई, उससे बाजार में अच्छी तेजी दिखी। रोकू, ये एक स्ट्रीमिंग कंपनी है वहां की, वहां पर काफी अच्छे नतीजे आए, अनुमान से बेहतर नतीजे देखने को मिले, जिसके वजह से 10% चढ़ा वो स्टॉक। और सिस्को के भी नतीजे काफी अच्छे आए, जिसके चलते 3% की तेजी वहां पर भी देखने को मिली।